Are you public servant और are you public owner?
Servant public servant.
Hindi में बोल दीजिए, सब सुन लेगा।
हम लोग माने जनता के ये नौकर हैं।
सुन लिया आप लोग?
जी हाँ हाँ एकदम सुने।
He is a public servant not owner. Hindi में बोले तो ये पब्लिक के नौकर है, मालिक नहीं। कि आपको इस कुर्सी पर बैठाया गया है इस क्षेत्र में जमीनी से संबंधित विवाद को निपटारा करने के लिए। खबरा गांव में जमीनी विवाद से संबंधित मामला हुआ था जिसमें एक व्यक्ति की हत्या हो गई, उसके साथ ही एक जानवर को भी मौत के घाट उतार दिया गया। तो अगर टनकुप्पा सीओ साहब इतने तत्पर हैं कार्य के लिए, तो फिर जमीन विवाद को लेकर टनकुप्पा में मर्डर और हत्या क्यों हो रहा है? मैं ऐसा पांच हमको मामला बताइए जिसका आपने ऑन द स्पॉट निपटारा किया हो।
और और अभी याद नहीं है पूरा है बत्तीस गो मामला है।
तो ध्यान में नहीं है। आपने टनकुप्पा क्षेत्र में कितनी बार जागरूकता जागरूकता अभियान चलाया? कितने बार आप गांव में जाकर अगर जागरूकता जागरूकता अभियान चलाया जहां गांव वालों को बताया कि जमीन मामले में आकर हमसे संपर्क कीजिए, आप लोग मारपीट नहीं कीजिए। हमको तो नहीं लगता कि आप ऐसा एक बार कभी भी किए हैं। आपने कितनी बार सरकारी विद्यालय का निरीक्षण किया अब तक?
हमने लगभग हाँ सोच समझ के
सोच समझ कर बताइएगा, आप जिसका नाम लीजिएगा उस विद्यालय में हम पहुंच जाएंगे पता करने कि क्या सीओ साहब वहां गए हैं कि नहीं गए हैं।
एक्चुअली हम लोग विद्यालय का भ्रमण तो नहीं होता है लेकिन जब ऊपर से आता है निरीक्षण का तिथि आता है तो हम लोग जाते हैं।
सीओ साहब तो इंसान है ना।
आसान ही है।
हाँ, गरीब का बच्चा सरकारी विद्यालय में पढ़ता है, ये जरूरी नहीं कि आप निरीक्षण करने के लिए जाएं, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए भी आप जा सकते हैं। लेकिन आपने कभी ऐसा अपना आपके मन में विचार क्यों नहीं आया सर? नमस्कार, आप देख रहे हैं MAGADH KI BULAND AAWAJ और मैं हूं समर राठौर। अभी मैं मौजूद हूं बिहार राज्य के गया जिले के टनकुप्पा ब्लॉक में। क्या क्या काम है आपका? आइए सर, किस लिए आए हैं?
और वृद्धा पेंशन है।
वृद्धा पेंशन के लिए। बन गया वृद्धा पेंशन?
हाँ यदि पंचायत सेवक से दस्तखत।
अभी हम मौजूद हैं टनकुप्पा ब्लॉक में और ये क्षेत्र जो है ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और ज़्यादा छोटा भी नहीं है, नॉर्मल है। और टनकुप्पा ब्लॉक का यह तस्वीर है, बहुत काफ़ी ठंड है। कुछ लोग चाहे वो स्टाफ हों चाहे कोई हो, कुर्सी लगाकर जो है वो गर्मी बना रहे हैं। और अंदर सीओ साहब भी मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करने का प्रयास किया जाएगा। पूरे बिहार ही नहीं पूरे देश में अगर सबसे ज़्यादा हत्या, लड़ाई, लूटपाट अगर होता है तो वो है ज़मीनी विवाद। और ज़मीनी विवाद हमारे बिहार में इतना ज़्यादा बढ़ गया है जिसका कोई स्तर ही नहीं है। वो दिन पर दिन उसका स्तर जो है बढ़ता जा रहा है, गिर नहीं रहा, बढ़ रहा है। हर दिन कहीं हत्या हो रही है, कहीं मारपीट हो रही है। और इस पर लगाम लगाने के लिए हर ब्लॉक में, हर प्रखंड में अंचला अधिकारी को नियुक्त किया जाता है कि साहब आप ज़मीनी विवाद देखिएगा। लेकिन अंचला अधिकारी क्या करते हैं ये तो आप सभी जानते ही होंगे। टनकुप्पा ब्लॉक में खबरा एक गांव है जहां ज़मीनी विवाद को लेकर एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई, साथ ही साथ एक जानवर की भी हत्या कर दी गई थी। इतने निर्मम तरीके से मारपीट किया गया कि इंसानों के साथ साथ जानवरों की भी हत्या कर दी गई। अब उस मामला अभी कहाँ तक वो मामला पहुंचा है और उस पर कई बार सीओ साहब को भी कंप्लेन आया था कि ज़मीनी विवाद को देखिए। अब सीओ साहब उस पर क्या संज्ञान लिए और क्या समाधान किए इसका तो कोई पता नहीं है, लेकिन ये हत्या हुई इसकी जानकारी मुझे है। यहाँ पे गार्ड साहब हैं, डंडा लेके एकदम तैयार हैं, कोई बदमाशी करेगा डंडा उस पर चला देंगे, लेकिन अधिकारियों पर डंडा कब चलेगा ये प्रखंड अंचला अधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी, इनके संपत्ति की जांच होनी चाहिए सबसे पहले। ये लोग जो है बड़े पैमाने पर ब्लॉक में भ्रष्टाचार करते हैं और जितने भी गरीब इस क्षेत्र के लोग आते हैं उनको लूटने का काम करते हैं। ये मैं नहीं, पूरे बिहार की जनता कहती है। गलत बोल रहे हैं क्या?
नहीं सही है।
गलत बोल रहे हैं हम?
नहीं।
आप लोग को टलाया जाता है कि नहीं ब्लॉक में?
जी।
एक बार में काम हो जाता है?
नहीं।
नहीं होता है। चलिए सीओ साहब से थोड़ा संपर्क करने का प्रयास करते हैं। हमको पता है कि सीओ साहब थोड़ा हमको देखेंगे तो उनकी गर्मी भी बढ़ जाएगी, लेकिन प्रयास करेंगे बात करने का। अगर बात वो किए तो ठीक है और नहीं किए तो कोई दिक्कत नहीं है। किस लिए आए हुए थे आप? हाँ? किस हो गया काम?
नहीं हुआ।
नहीं हुआ। क्या काम से आए हैं?
वो ज़मीन का कुछ मामला है इसलिए आए।
अच्छा, सही सही बताइएगा, पढ़े लिखे लग रहे हैं आप हमको।
जी।
जमीनी विवाद पूरा बिहार में बढ़ रहा है कि नहीं?
बढ़ तो रहा है।
ब्लॉक में सीओ साहब क्या सही से काम करते हैं? आपको नहीं लगता कि अगर सीओ साहब चाह जाएंगे तो जमीनी विवाद नहीं बढ़ेगा? एक बार में आपको आपको लगता है कि एक बार में आपका काम हो जाएगा?
नहीं एक बार में तो कम हम ये लगता लगभग साल भर से तो आज आ रहे हैं।
क्या बात कर रहे हैं आप? साल भर से ऑफिस का चक्कर लगा रहे हैं और सीओ साहब ऐसे कुर्सी पर बैठ के कुछ काम नहीं कर रहे हैं आपका?
ऑफिस का चक्कर। वो आज बिहान आज बिहान करते रहते हैं।
आज बिहान करते रहते हैं। चलिए थोड़ा मिल लिया जाए। चलिए सीओ साहब हमको बुला लिए अंदर, थोड़ा अभी मेरे साथ आ जाएंगे। हाँ
जाइए बाबू, जाइए आप जाइए।
सर, दो मिनट सर बात करना था बस।
शुभ नाम क्या हुआ?
Actually, uh, my name is Samar Rathore and I am District Bureau of JK News and I am also doing work MBA News channel sir. और मैं गया में भी रहता हूँ और मेरा घर फतेहपुर भी है। दो मिनट बात कर ले अगर सर, बस आप आपके ही डिपार्टमेंट से संबंधित बात करना था बस, और ऐसा कुछ नहीं।
किस मीटर मैटर वैसा कुछ डाटा होगा तो मंगवा लेंगे।
नहीं, कोई डाटा नहीं है, सिर्फ आपसे इस क्षेत्र में जो भी मामला है ज़मीनी संबंधित वैसा ही है और कोई ऑफिशियल कागज़ की हमको ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले सर अपना परिचय दे देंगे।
मैं अंचल अधिकारी टनकुप्पा छोटे लाल पासवान।
सर हमारा थोड़ा कड़वा सवाल रहेगा, बुरा तो नहीं मानेंगे ना?
नहीं नहीं, बुरा क्यों मानेंगे।
क्या बात है सर, आप मेरे गार्जियन तुल्य हैं। सबसे पहले इस ऑफिस में जब मैं प्रवेश किया तो काफ़ी अच्छा लगा। संविधान के निर्माता बाबा भीमराव अंबेडकर का तस्वीर लगा है सर, जो संविधान का निर्माता थे और उनके ही बनाए हुए कानून पर हम लोग चलते हैं। सबसे पहला सवाल ये है कि आपको इस कुर्सी पर बैठाया गया है इस क्षेत्र में ज़मीनी से संबंधित विवाद को निपटारा करने के लिए। खबरा गांव में ज़मीनी विवाद से संबंधित मामला हुआ था जिसमें एक व्यक्ति की हत्या हो गई, उसके साथ ही एक जानवर को भी मौत के घाट उतार दिया गया। तो अगर टनकुप्पा सीओ साहब इतने तत्पर हैं कार्य के लिए तो फिर जमीन विवाद को लेकर टनकुप्पा में मर्डर और हत्या क्यों हो रहा है?
ये ज़मीन का ये विवाद होने के कारण ये होता है कि बहुत सरकारी ज़मीन में भी ये होता है कि मतलब किसी को कोई कागजात है, कोई कोर्ट में पेश पेंडिंग है, उसके वजह से भी ये होता है। अब बहुत से पावर हमारे पास नहीं है रहती ज़मीन में कि हम उसको सुलझा सकें।
इसलिए आपने टनकुप्पा क्षेत्र में कितनी बार जागरूकता जागरूकता अभियान चलाया? कितने बार आप गाँव में जाकर अगर जागरूकता जागरूकता अभियान चलाया, जहाँ गाँव वालों को बताया कि ज़मीन मामले में आकर हमसे संपर्क कीजिए, आप लोग मारपीट नहीं कीजिए, हमको तो नहीं लगता कि आप ऐसा एक बार कभी भी किए हैं।
प्रत्येक शनिवार को हम लोग थाना पे बैठक रखते हैं, जनता दरबार।
जनता दरबार।
उसमें माने पूरे क्षेत्र के जनता वहाँ आते हैं और अपनी समस्या को रखते हैं।
आपके संपत्ति की जाँच होनी चाहिए कि नहीं?
सबके संपत्ति जाँच होनी चाहिए।
होनी चाहिए ना, खास करके अधिकारियों की।
जी। हाँ एकदम न होनी चाहिए।
कथित तौर पर ऐसा कहा जाता है कि दो व्यक्ति के बीच में अगर जमीनी विवाद होता है तो आप लोग दोनों तरफ़ से उनके अनुसार ही बात करते हैं। सीओ साहब पैसा भी वसूली करते हैं और दोनों को आपस में लड़वाते भी हैं, इसलिए जमीनी विवाद क्षेत्र में बढ़ रहा है।
ऐसी कोई बात नहीं है। हम लोग जो सही रहता है नियम के अनुसार ही काम करते हैं।
ऐसा पाँच गो विवाद जो हुआ है आपके क्षेत्र में, ऐसा पाँच हमको मामला बताइए जिसका आपने ऑन द स्पॉट निपटारा किया हो।
जैसे एक सगरचट्टा में था जो दो एकड़ दस डिसमिल ज़मीन का विवाद था काफ़ी दिनों से उसको हमने ऑन द स्पॉट जा कर के निष्पादन किए।
अच्छा। अच्छा और?
और और अभी याद नहीं है पूरा है बत्तीस को मामला है।
अच्छा, ध्यान में नहीं है। आप इतने तत्पर हैं उसके बावजूद एक व्यक्ति एक साल तक कार्यालय का चक्कर काहे लगाता है? आपके सामने उन्होंने बताया कि मैं एक साल से चक्कर लगा रहा हूँ,
इसलिए कि वो सरकारी ज़मीन से संबंधित था इसके पास भी कोई पेपर नहीं था और उस सार्वजनिक ज़मीन था ये मकान बनाने जा रहा था लोग जागरूकता के चलते नहीं बनाने दे रहा था।
तो उसके लिए एक साल चक्कर लगाने की क्या ज़रूरत थी कार्यालय की?
नहीं हम तो बताया कि मतलब कागज़ नहीं है आप सार्वजनिक चीज़ है उसमें हम लोग तो अतिक्रमण तो नहीं होने देंगे देंगे ना।
हम्म,
तो ये मैंने उठ घर उठाना चाह रहा था सरकारी ज़मीन में लेकिन गाँव वाला विरोध कर रहा था कि नहीं सार्वजनिक रहेगा।
अच्छा अच्छा। टनकुप्पा क्षेत्र के लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे जिनके पास ज़मीनी मामला जो है है जहां लगातार ज़मीनी मामला बढ़ रहा है जिस गांव में, क्या मैसेज देना चाहेंगे गांव के लोगों को?
हम तो ये चाहेंगे कि लोग जागरूक हों और ज़मीनी तौर पे मतलब नियम कानून से काम करें और कोई दिक्कत हो तो थाना पे जो जनता दरबार लग रही है उसमें आकर करके अपनी बात को रखें।
क्या सीओ साहब चाहते हैं कि टनकुप्पा क्षेत्र का बहुत सारा नौजवान युवा सीओ के पद पर ज्वाइन करे, पढ़ लिख कर अंचलाधिकारी बने?
मैं तो कामना करते हैं कि ये सब जनता जो भी है ये युवा वर्ग जो है वो आगे बढ़ें तो अच्छा रहेगा।
तो क्या इस कुर्सी पर बैठकर मीडिया के सामने आप ये कामना कर देंगे, संबोधन कर देंगे तो बन जाएगा? आपने कितनी बार सरकारी विद्यालय का निरीक्षण किया अब तक?
हमने लगभग हाँ सोच समझ के जी।
सोच समझ कर बताइएगा, आप जिसका नाम लीजिएगा उस विद्यालय में हम पहुंच जाएंगे पता करने कि क्या सीओ साहब वहां गए हैं कि नहीं गए हैं।
एक्चुअली हम लोग विद्यालय का भ्रमण तो नहीं होता है लेकिन जब ऊपर से आता है निरीक्षण का तिथि आता है तो हम लोग जाते हैं।
सीओ साहब तो इंसान है ना।
आसान ही है।
हाँ, गरीब का बच्चा सरकारी विद्यालय में पढ़ता है, ये जरूरी नहीं कि आप निरीक्षण करने के लिए जाएं, बच्चों को मोटिवेट करने के लिए भी आप जा सकते हैं। लेकिन आपने कभी ऐसा अपना आपके मन में विचार क्यों नहीं आया सर?
ऐसा देखिए हमको बहुत वो ये बारह चट्टी के चार्ज भी एक साल दे दिया गया, जिसके चलते हम लोग थोड़ा सा दिक्कत है।
अच्छा। अच्छा। आगे कभी सरकारी विद्यालय में जाकर बच्चों को मोटिवेट करने का प्रयास करेंगे कि नहीं?
एकदम निश्चित करेंगे, ज़रूर करेंगे।
करेंगे ना?
जी हाँ, धन्यवाद।
चलिए, और कुछ और कुछ मैसेज देना चाहेंगे इस क्षेत्र के लोगों को?
हम ये चाहेंगे कि ये इस के या इस, इसके अनुसार कि हमारे क्षेत्र की जनता जागरूक हो और नियम कानून से ये काम करें, मेरा यही उनसे गुजारिश रहेगा।
सीओ साहब के घर में जमीनी विवाद है कि नहीं?
विवाद भी वही परिवार में अपने आपस में होते रहता है, ये तो सदा चलते रहेगा।
होते रहता है। अगर सोचिए कि अगर आप सीओ नहीं होते तो आप भी कैसे ब्लॉक का चक्कर लगाते, फिर क्या बीतता सर आपके ऊपर?
यही सब जैसे चल रहा है वैसे बिकता।
आर यू पब्लिक सर्वेंट और are you public owner?
Servant, public servant.
Hindi में बोल दीजिए, सब सुन लेगा।
हम लोग माने जनता के ये नौकर हैं।
सुन लिया आप लोग? He is a public servant not owner. Hindi में बोले तो ये पब्लिक के नौकर है, मालिक नहीं। थैंक यू सो मच और कोटि कोटि धन्यवाद, चरण स्पर्श।
धन्यवाद।
आपके जैसा अगर अंचलाधिकारी जिस क्षेत्र में रहेंगे पक, पता है और पक्का हम ऐसा महसूस हो रहा है कि कहीं ना कहीं हमारा क्षेत्र में जमीनी विवाद कम हो जाएगा सर।
चलिए धन्यवाद। खैर जो मैं जो मैं ये करते हैं, मेरे भावना जैसे जो पब्लिक आते हैं पहले खाना छोड़कर भी उसका काम करते हैं।
ओह क्या बात है सर, ताली बजा दीजिए सर के लिए आप लोग।
लोग भी बताएँगे, यहाँ जरा सब पूछ लिया जाएगा।
सैल्यूट जी जी, salute you sir, thank you so much. ये नो नो सर, चाय पीने की जरूरत नहीं है sir, thank you so much. ये अंचलाधिकारी हैं और ऐसे ही हर प्रखंड क्षेत्र में अधिकारी की जरूरत है जो अपने काम के लिए तत्पर हो। बहुत सारे ऐसे क्षेत्र में देखा जाता है कि अंचलाधिकारी तो सिर्फ नाम के होते हैं, कुर्सी पर बैठे रहते हैं, काम नहीं करते हैं, लेकिन जो गरीबों के हित के लिए काम करता है असली अधिकारी वही होता है। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि मेरी संपत्ति क्या, पूरे अधिकारी की संपत्ति की जांच होनी चाहिए। इन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि मैं सरकारी विद्यालय में निरीक्षण करने जाऊंगा और बच्चों को मोटिवेट भी करूंगा। मेरा हर प्रखंड क्षेत्र में जाकर ग्राउंड रिपोर्टिंग होगा और अधिकारियों से कड़वा सवाल होगा। धन्यवाद। आप देख रहे थे MAGADH KI BULAND AAWAJ और मैं हूं समर राठौर।